Nova City Islamabad को मोटरवे पे interchange मिल गया और Capital Smart City को मोटरवे पे interchange अप्रूव हुआ हुआ है, लेकिन अभी तक Capital Smart City का interchange बन नहीं सका। यह है पहला सवाल। उसके अलावा क्या Capital Smart City का interchange बन पाएगा? क्योंकि चार साल से जितने सेल्स पार्टनर हैं इंक्लूडिंग मी, हम इस चीज़ को पिच कर रहे हैं Social Media पे कि Capital Smart City का interchange अप्रूव है, आज बनने लगा है, कल बनने लगा है, सो फार एंड सो ऑन, इस तरह की बातें। अब इस वीडियो में मैं कंपैरिजन करूंगा mainly Nova City versus Capital Smart City interchange, यानी कि दोनों का जो interchange है उनमें क्या बेसिक डिफरेंस है। इसलिए दोनों के लिहाज से आप जो तमाम मेंबर्स हैं जिनकी investment either it is in Nova City और either it is in Smart City, तो दोनों को आपको कंपैरिजन करने का एक बेहतरीन मौका मिल जाएगा। अस्सलाम viewers, my name is Rizwan Cheema, welcome back with another video of Capital Smart City and Nova City of course. आज के इस वीडियो में जो मैं डिटेल एक्सप्लेन करूंगा, मैंने वैसे वीडियो स्टार्ट में बता दिया है कि interchange के बेसिकली कोर डिफरेंस। सबसे पहले बात करते हैं Nova City का जो interchange जो बन रहा है जिस रूट पे, उस रोड का नाम क्या है और जो Capital Smart City का बन रहा है वो रोड कौन सा है। Nova City का जो interchange बन रहा है वो है मेन CPEC route पे या D I Khan Hakla motorway पे, जिसकी विड्थ है फोर लेन या फोर लेन विड्थ के साथ वन ट्वेंटी फीट या वन फोर्टी फीट का रोड है वो, और उसका interchange है वो न्यू इस्लामाबाद एयरपोर्ट की बैक साइड पे है। और दूसरी तरफ जो Capital Smart City का interchange है ये मेन M-2 Motorway, जो Pakistan की हिस्ट्री की सबसे flagship रोड है, यानी कि Pakistan की हिस्ट्री में जो सबसे बेहतरीन बनाई जाने वाली रोड है या रूट है, उस रूट पे Capital Smart City का interchange है। ये तो पहला डिफरेंस होगा कि दोनों में विड्थ का फ़र्क है, दोनों की आपस में लोकेशन का फ़र्क है, और दोनों में बहुत कोर डिफरेंस है। CPEC route जो अभी बना रिसेंटली और Pakistan में जो पहला रोड बना था मोटरवे के साथ nineteen ninety seven ninety six में, उस रोड का नाम था मेन M-2 Motorway और उस रोड को बनाने वाली कंपनी का नाम था H R L, Habib Rafiq limited. ये तो पहला डिफरेंस हो गया। सेकंड is कि Nova City को जो अपना interchange मिला है, क्या उससे वो स्मार्ट सिटी से पहले अपना interchange construction हो जाएगी या इस तरह के सवालात। Capital Smart City और Nova City के interchange में जो कोर डिफरेंस है वो ये है कि Nova City को जो interchange मिला है वो स्लिप इन और स्लिप आउट का interchange है। वहाँ पे मेन CPEC route के ऊपर Nova City के एग्जैक्ट सामने मोटरवे के नीचे ऑलरेडी कलवर्ट बनी हुई है, डबल रोड है, यानी कि ऑलरेडी कनेक्टिविटी डिफरेंट जो देहात हैं सराउंडिंग में उनकी कनेक्टिविटी उस रोड के साथ Nova City के सामने से गुजरते हुए डिफरेंट देहात तक जाती है। तो उस रोड के नीचे, उस मोटरवे के नीचे ऑलरेडी एक कलवर्ट है जहां से डबल साइड पर ट्रैफिक गुजर सकती है। या आप कह लेंगे नोवा के मैनेजमेंट का एडवांस प्लान था because they have procured the land already over there, तो उन्होंने सोचा था कि जब फ्यूचर में जब interchange लेंगे तो हम आधा interchange पहले ही construction कर लेते हैं। तो जो स्लिप इन मिलेगा, यानी मोटरवे से अगर आप उतरते हैं, आप इस्लामाबाद से जा रहे हैं टुवर्ड्स Nova City, motorway से उतरते हैं तो वहाँ पे दो रोड होंगे, एक मोटरवे से उतरने वाला जो सीधा Nova City के अंदर उतरेगा और एक मोटरवे पे चढ़ने वाला जो आगे होता हुआ टुवर्ड्स D I Khan निकल जाएगा। तो ये हो गया इस तरह से। जो ऑपोजिट साइड है, यानी कलवर्ट्स के नीचे से होते हुए, यानी मोटरवे के नीचे जो रास्ता बना हुआ है उससे होते हुए जब पार जाएंगे आप तो आपको दो रूट दोबारा मिलेंगे, एक रूट ऊपर की तरफ कन्वर्ट होकर चला जाएगा इस्लामाबाद की तरफ और दूसरा रूट जो जहाँ से बाकी ट्रैफिक जो है उतरेगी, मोटरवे की ट्रैफिक जैसे डिफरेंट सिटी से आती है तो वो ट्रैफिक उतरने का रूट होगा। तो ये Nova City का टोटल interchange का जो है हकीकत यहाँ तक है, इससे ज़्यादा Nova City का interchange नहीं है। इसमें कॉस्ट जो आएगी शायद वन बिलियन और टू बिलियन प्लस माइनस इतनी कॉस्ट आएगी ज़्यादा, क्योंकि कंस्ट्रक्टेड एरिया बहुत कम है। वन बिलियन में ज़्यादा एक नंबर एस्टिमेटेड नंबर बोल रहा हूँ। स्मार्ट सिटी का interchange on the other side एक डिफरेंट interchange है, वो इसलिए कि स्मार्ट सिटी का interchange जो है वो सबसे बड़ा flagship interchange होगा मेन M two motorway पे। उसके लिए जो एरिया, जो ज़मीन नाम की गई सोसाइटी के, जो नेशनल हाईवे अथॉरिटी की, उस ज़मीन का एरिया तकरीबन बनता है ढाई मुरब्बे। आम ज़ुबान में बात की जाए तो I think two hundred forty six kanal and sixteen मरले तक लैंड बनती है। इतनी ज़्यादा ज़मीन का मतलब है कि इतना बड़ा interchange स्मार्ट सिटी का अपना होगा। अब स्मार्ट सिटी का interchange में मैंने एक वीडियो बनाई थी रिसेंटली जिसमें मैंने एक्सप्लेन किया था कि स्मार्ट सिटी का interchange क्यों नहीं बन रहा और स्मार्ट सिटी में जो गवर्नमेंट की चीज़ें होती हैं। अब मुख्तलिफ लोगों ने उस पर कमेंट किए थे, बहुत अच्छे अच्छे कमेंट किए थे। कुछ लोगों ने तो एक भाई ने मुझे कमेंट किया था कि ये interchange इसलिए नहीं बन रहा कि जब तक यूएन मिशन यूएन में लेके जाना पड़ेगा शायद ये तब रिजॉल्व हो। अब मैं आपको ज़रा स्टेप वाइज समझाने की कोशिश करता हूँ कि ओवरऑल स्मार्ट सिटी का interchange के अभी डिले क्यों है और सारी चीज़ें गवर्नमेंट स्टेबिलिटी के साथ क्यों ताल्लुक है। स्मार्ट सिटी का जो interchange है अप्रूव जो है ट्वेंटी नाइनटीन से हुआ हुआ है, अभी तक ट्वेंटी ट्वेंटी टू में उस पर फिजिकल construction स्टार्ट नहीं हो सकी। डॉक्यूमेंट्स मौजूद हैं जो स्मार्ट सिटी ने नेशनल हाईवे अथॉरिटी के नाम पे लैंड करवाई है, उसके डॉक्यूमेंट्स मौजूद हैं। नेशनल हाईवे अथॉरिटी की वेबसाइट पे उनके मिनट्स ऑफ द मीटिंग मौजूद हैं, अप्रूवल मौजूद है। तो गवर्नमेंट के जितने बायलॉज के मुताबिक जो स्मार्ट सिटी का interchange का अप्रूवल कॉन्सेप्ट है वो ऑलरेडी मुकम्मल हो चुका है। अब interchange का कॉन्सेप्ट क्यों होता है कि पहले जो सोसाइटी जिसने interchange बनाना होता है वो उस लैंड के स्पेसिफिक जिस पे बनना है वो लैंड खरीद के नेशनल हाईवे अथॉरिटी के नाम पे लैंड करवाती है और साठ हज़ार पर कनाल जितना लैंड का एन ओ सी है, यानी स्मार्ट सिटी का पहला एन ओ सी था सात हज़ार पाँच सौ पाँच कनाल, मल्टीप्लाई साठ हज़ार कर लें तो नंबर बिलियंस में जाता है। यानी परमिशन की फ़ीस इतनी है कि जितने से दो interchange वैसे Nova City के सामने वैसे बन सकते हैं, इतनी सिर्फ परमिशन की फ़ीस है। तो ये एक पहला कोर डिफरेंस आता है कि ये interchange होगा, ये सोसाइटी का सबसे flagship interchange होगा क्योंकि ये flagship मोटरवे के flagship रोड के ऊपर है। सेकंड इज कि नेशनल हाईवे अथॉरिटी का प्रोसेस कुछ यूं काम करता है, पहले आप अप्लाई करते हैं, फीस पे करते हैं, लैंड उनके नाम करवाते हैं, उसके बाद नेशनल हाईवे अथॉरिटी एक बिड ओपन करता है, यानी कि एक पब्लिकली ऐड देता है कि इस construction करने का एक्सपेंस जो है अपनी बिडिंग सबमिट करवाएं। उसमें Pakistan की टॉप flagship जो कंपनीज है construction की, जिसमें जेड के बी आता है, जिसमें इटसेल्फ एच आता है और बहुत सारी दूसरी कंपनी है, मन्नू और डिफरेंट एक नाम बनते हैं Pakistan में, इजहार मन्नू हो गया, डिफरेंट जो कंपनीज हैं, ये जब अप्लाई करती हैं अपनी बिड देती हैं, अपनी बोली देते हैं कि हम ये लेट से दो अरब में बना देंगे या ढाई अरब में बना देंगे, जो भी बिड देंगे वो बिड डिस्क्लोज होगी और उसके बाद फिर प्रॉपरली construction स्टार्ट हो जाएगी। अब लोग कहते हैं, मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने बात की थी कि स्टेबिलिटी से ताल्लुक है इसका। स्टेबिलिटी से मुराद है कि नेशनल हाईवे अथॉरिटी ने अप्रूवल दे दिया, minutes of the meeting publish कर दिए, सब कुछ कर दिया। अब बिड आउट करना, ऐड लगाना इसका, ये नेशनल हाईवे अथॉरिटी काम है। ऐसा तो नहीं हो सकता कि अप्रूवल दे दिया स्मार्ट सिटी वाली मैनेजमेंट, एच एल एक बहुत बड़ा ग्रुप है, बिडिंग में पार्टिसिपेट भी डेफिनेटली करेगा। बिडिंग में पार्टिसिपेट से मुराद है कि खुद इटसेल्फ अपने प्रोजेक्ट की construction करना खुद चाहेगा कि उसका ज़ाती प्रोजेक्ट है, लेकिन अभी तक बिड आउट होगी तब वो बिडिंग दे सकते हैं ना। तो अभी तक स्मार्ट सिटी की जो बिडिंग है नेशनल हाईवे अथॉरिटी की तरफ से वही आउट नहीं हुई। उसकी रीज़न स्टेबल गवर्नमेंट इसलिए कि Pakistan में जब तक गवर्नमेंट स्टेबल नहीं होती, जो अपने फुल कैपेसिटी पे वर्किंग में नहीं आते इदारे तब तक ये काम नहीं होगा, तो आपको वेट करना पड़ेगा। गुड वन वे और अनदर इस साल के एंड तक तो Hopefully उम्मीद करते हैं स्टार्ट हो जाएगा, कोई ना कोई स्टेबल सेटअप बन जाएगा। बट ये हकीकत है कि इस वक्त स्मार्ट सिटी का जो interchange है वो स्टेबल गवर्नमेंट और बाकी जो फुल कैपेसिटी पे ना काम करना इदारों का और नेशनल हाईवे अथॉरिटी की तरफ से बिड को आउट ना करना और बिड में पार्टिसिपेट करने के लिए डिफरेंट कंपनीज के आगे सामने आने का जो प्रोसीजर है इसमें टाइम लगता है। तो ये दोनों में डिफरेंस आता है कोर। एक है cpec route पे बहुत अच्छा प्रोजेक्ट है Nova City Islamabad, because new Islamabad airport की बैक साइड पे है और वहाँ मैंने कंपैरिजन की थी प्रॉपर्टीज़ की, टॉप सिटी और मुमताज़ सिटी में रेट से बीस पच्चीस लाख पर कनाल, आज वही रेट जो तीन साढ़े तीन चार करोड़ कनाल पे गया हुआ है। Same goes for Nova City कि Nova City से बेहतर जो प्रोजेक्ट है बन के सामने आएगा, क्योंकि Nova City के पास कश्मीर हाईवे की भी एक्सेस है, न्यू इस्लामाबाद एयरपोर्ट की भी एक्सेस है और उसके साथ साथ cpec route की भी एक्सेस है। ऑन दी अदर साइड अगर आप देखें स्मार्ट सिटी का, स्मार्ट सिटी का कंपेरिजन किसी प्रोजेक्ट से पॉसिबल नहीं है। एक स्मार्ट सिटी का जो लैंड है, जो एनओसी है, Pakistan का सबसे बड़ा एनओसी स्मार्ट सिटी के पास मौजूद है, सत्रह हज़ार छः सौ दो कनाल एक, प्लस जो पहला एनओसी था सात हज़ार पाँच सौ पाँच कनाल एक, ये दो एनओसी हो गए, पच्चीस हज़ार समथिंग कनाल जो एक ये नंबर बनता है। दूसरा स्मार्ट सिटी के पास सबसे बड़ी इस वक्त लैंड होल्डिंग जो मोटरवे के साथ साथ है वो स्मार्ट सिटी के साथ अवेलेबल है और स्मार्ट सिटी का interchange अप्रूव हो चुका है, फीस पे हो चुकी है और स्मार्ट सिटी जो है ये एक flagship प्रोजेक्ट बन के आने वाले दिनों में आपको सामने आएगा। ये दोनों में कोर डिफरेंस जो एक तरफ स्टार्ट हो गया और इस तरह चीज़ें। हाँ, स्लिप ऑन स्लिप आउट की बात की तो नोवा के साइड पे एक इवेंट हुआ था जिसके लिए टेम्पररी एक्सेस दी गई थी। इस तरह की एक्सेस जो है वो स्मार्ट सिटी भी चाहे तो ले सकते हैं, लेकिन उनको ज़ाहिर सी बात ज़रूरत नहीं है क्योंकि इवेंट जब करने होते हैं साइड पे तो उनके पास अल्टरनेटिवली बहुत सारे रूट्स मौजूद हैं, इसलिए वो उसको स्लिप एंड स्लिप आउट को तब तक नहीं लेते जब तक उन्हें क्लियरली इंडिकेशन ना मिल जाए कि अगले हफ्ते स्मार्ट सिटी का interchange स्टार्ट होने वाला है। तो ये दोनों में कंपैरिजन था जो लोग बात करते हैं Nova City का interchange बन गया और Capital Smart City का interchange लिया है तो उस पर। So viewers this was it from today. अगर आपको Capital Smart City या Nova City में किसी भी तरह की बुकिंग के हवाले से या कोई रीसेल के हवाले से मालूमात चाहिए हो तो दिए गए नंबर पर राब्ता करें। इसके अलावा हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें W W W dot Makaan Solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।